तब तो भाई क्या मजेदार हो जाएगा ना, उसका टेस्ट क्या मस्त मजेदार हो जाएगा। रसगुल्ले और ये सब अगर खाने के लिए हो तो भाई अगर आप घर में ऐसे रख दो ना तो दादा बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट। सो भाई इस वीडियो के अंदर हम जो टॉपिक कवर करने वाले हैं उसमें से पहला टॉपिक है हमारा कोरोजन और दूसरा टॉपिक है हमारा रेंसिडिटी, और इसी के साथ थर्ड चैप्टर भी हमारा क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। कोरोजन के अंदर गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीजें मैं बता रहा हूं बस वही है। क्या है कोरोजन में आपको आ सकता है कि कोरोजन क्या होता है, और इसके साथ ही क्योंकि देखो नाइन चैप्टर में फिर से हम पढ़ने वाले, रस्टिंग फिर से हम पढ़ने वाले, और इसके साथ ही इस कोरोजन का फॉर्मूला क्या है ये आपके दिमाग में फिट होना चाहिए। तो कोरोजन आप सभी को बताया, अगर कोई मेटालिक सरफेस, अगर, अगर मेटालिक सरफेस डस्ट के कांटेक्ट में आता है या तो ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है, एसिड के कांटेक्ट में आता है, तो उसका कंस्ट्रक्शन खराब होना स्टार्ट होता है, उसका कलर चेंज होना स्टार्ट होता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, कोरोजन। और रेडिश कलर का सॉलिड लेयर उस मेटालिक सरफेस पे क्या हो जाता है, तैयार हो जाता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी प्रोसेस को हम रस्टिंग बोलते हैं। रस्टिंग का जो फॉर्मूला होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत बार एमसीक्यू में पूछा जाता है और बच्चे इस पे ध्यान नहीं देते और फिर भाई गई भैंस पानी में गई। तो भाई इसीलिए इसको याद कर लो, F E two, F E two O three dot X H two O, F E two O three dot X H two O, ये आपको पता रहना चाहिए कि बहुत बार एमसीक्यू में पूछा जाता है। और गाइस इसी से रिलेटेड बहुत सारे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमारे नाइन चैप्टर के अंदर है जिसको हम समझने वाले, क्योंकि यहां बस इतना सा ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नाइन चैप्टर कार्बन कंपाउंड, उसमें पूरा उसका प्रिवेंशन दिया हुआ, उसको कैसे किस तरह से प्रिवेंट करते हैं, वो सभी चीजें उसके अंदर भी हम पढ़ने वाले हैं। अब बात करते हैं रेंसिडिटी। रेंसिडिटी क्या होता है? मैं सच बोल रहा हूं कि आप सभी ने आप मतलब कभी ना कभी रेंसिडिटी को फेस किया होगा, बट आज आपको पता चलेगा भाई इसको बोलते हैं रेंसिडिटी, क्योंकि जो साइंस के जो टर्म्स होते हैं वो हमें नहीं पता होता। Day to day life, day to day life में बहुत सारी चीजें हम करते हैं पर हमें नहीं पता रहता कि साइंस में हम इसको ये बोलते हैं। जैसे कोई भी फ्राई फूड हो गया, ऑयली फूड हो गया, या घी से बना हुआ फूड हो गया, अगर मैं उसको लॉन्ग टाइम तक के लिए रख देता हूं तब तो भाई क्या मजेदार हो जाएगा ना, उसका टेस्ट क्या मस्त मजेदार हो जाएगा और खाने में बहुत मजा आएगा। ऐसा होने वाला नहीं, नहीं, नहीं। अगर हम फ्राई फूड, जो फ्राई फूड हो गया, घी से बना हुआ है, ऑयल से बना हुआ है, ऐसी चीजों को अगर हम लॉन्ग टाइम तक रख देंगे तो ये क्या हो जाएगा, वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा, मतलब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में होकर ऑक्सीडाइज हो जाएगा। ऑक्सीडाइज होने के बाद उसके अंदर एक तरह का अलग तरह का एसिड जनरेट हो जाएगा। क्या जनरेट हो जाएगा? एसिड, और it's become a rancid, और वो क्या आ जाएगा, रैंसिड। मतलब जैसे ही, अ, अ, any food come in a contact with oxygen, कोई भी फूड अगर ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है तो वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा। ऑक्सीडाइज होने के बाद उसके अंदर एसिड जनरेट होगा और it become a rancid, और यही इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रेंसिडिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेंसिडिटी। तो भाई ये दिमाग में पूरा रख लो, दिमाग में फिट करके रख लो कि जो प्रोसेस हो ऑक्सीजन के कांटेक्ट में है, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आने के बाद उसमें क्या हुआ, उसके अंदर एक एसिड जनरेट हुआ जिसके अंदर उसका टेस्ट और स्मेल दोनों चेंज हो गया, और वो एसिड में जनरेट होने के बाद उसके उस जो एक एसिड जनरेट होता है जिसको हम रेंसिड बोलते हैं, और इसी प्रोसेस को हम रेंसिडिटी बोलते हैं।
बट अगर मुझे इसको बचाना है, अगर मुझे इसको बचा के और प्रिवेंट करके रखना है, तो मैं क्या यूज करता हूँ, टाइट कंटेनर यूज करता हूँ। जैसे आप अगर मॉल में गए होगे, बहुत कहीं गए होगे, तो आप रसगुल्ले और ये सब अगर खाने के लिए हो तो भाई अगर आप घर में ऐसे रख दो ना तो सुबह तक उसकी हालत खराब हो जाती है। बट बहुत दिन का रखा हुआ रसगुल्ला भी, गुलाब जामुन भी आप बहुत मजे से खाते हैं। क्यों? क्योंकि उसको टाइट कंटेनर में रखा रहता है। वो सभी पैक्ड फूड होते हैं, ओके, क्योंकि उसको उसका कांटेक्ट डायरेक्ट ऑक्सीजन के साथ नहीं होता। अगर किसी भी चीज का डायरेक्ट ऑक्सीजन के साथ कांटेक्ट होगा तो भाई वो चीज गयो, समझ लो गयो। इसीलिए उसको बचाने के लिए हम टाइट कंटेनर यूज करते हैं और यही उसका होता है मेन प्रिवेंशन, जो हम प्रिवेंट करते हैं इन सभी फूड्स का, ओके, फूड का। ओके, तो मेरे ख्याल से गाइस ये आपका चैप्टर पूरी तरह से खत्म हो गया। अगर आपको चाहिए कि सर इसके नोट सिंपल तरीके से भेज दो तो हम भेज देंगे। बस अब यहां आ जाओ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हम भेज देंगे। टेलीग्राम पे अपना टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, आपका टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।